नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं जम्मू एंड कश्मीर के roshni act के बारे में। हम लोग जानते हैं कि roshni act jammu and kashmir का रिपील हो चुका है। तो यहाँ पे दो पहलू है। एक तो इस जम्मू एंड कश्मीर के roshni act को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था क्योंकि ये एक भ्रष्टाचार का मीन्स था करके, तो इसको रिपील कर दिया गया। और दूसरी तरफ ये है कि इसके रिपील होने के बाद श्रीनगर हाईकोर्ट ने कहा है कि ये नल एंड वॉइड रहेगा। नल एंड वॉइड एब इनिशियो, मतलब जब से वो इंप्लीमेंट हो रहा है 2001 से, जो भी इसके अंदर उन्होंने इंप्लीमेंट किया हुआ है वो सब रद्द हो जाएगा, जो भी लैंड ट्रांसफर्स हुए हैं वो भी रद्द हो जाएंगे। तो इसकी वजह से एक डर लगा हुआ है कि जिनको भी ट्रांसफर हुआ था वो landless बन जाएंगे इस चीज का। इसके अलावा एक और भी पहलू है इसमें कम्युनल एंगल का। जो जम्मू में राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने इसको एक कम्युनल रेटोरिक दे दिया है, इसको नाम दे दिया है land jihad का। हम लोग देखेंगे क्यों करके थोड़ी ही देर। Let us begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के चैनल का आईडी यही है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मेरी सारी वीडियोस की अपडेट मिल जाएंगी, साथ ही साथ आपको इस प्रेजेंटेशन की पीडीएफ भी अवेलेबल करा दी जाएगी। StudyIQ आपके लाए है कॉम्प्रिहेंसिव Prelims का mains program for UPSC 2021। For more information please download the app. हाल ही में एक खबर आई है कि jammu kashmir की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एलिजिड बेनिफिशियरीज जो थे roshni act के 2001 का था उसकी लिस्ट रिलीज की है और उस लिस्ट में बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स और ब्यूरोक्रेट्स के नाम आए हैं। अभी भी इस पे सीबीआई की जांच चल रही है। roshni act के तहत बहुत ज्यादा भ्रष्टाचार हुआ है, ये एलिगेशन है। लैंड जाना चाहिए था landless लेबरर्स को, जो पुअर ऑक्यूपेंट्स है उनको जाना था, लेकिन यहां पे ये खबर आ रही है कि बहुत सारा लैंड पॉलिटिशियन के नाम पे ट्रांसफर किया गया है, उनके रिश्तेदारों के नाम पे ट्रांसफर किया है, ब्यूरोक्रेट्स के नाम पे और उनके रिश्तेदारों के नाम पे ट्रांसफर किया गया है। साथ ही साथ जम्मू एंड कश्मीर के राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि इकजट है, उन्होंने ये कहा है कि ये जो स्कीम है ये स्कीम land jihad की स्कीम है। क्यों? क्योंकि जिस तरह से इसको जम्मू में अप्लाई किया है वो चाहते हैं कि जम्मू की डेमोग्राफी बदल जाए। जम्मू में हिंदू मेजॉरिटी है, वो चाहते हैं कि जम्मू में मुस्लिम पॉपुलेशन बढ़ जाए, इसीलिए this is a tool of land jihad. तो चलिए सबसे पहले देखते हैं roshni act एग्जैक्टली है क्या और ये एंटायर इशू क्या है। सबसे पहले roshni act के बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। 2001 में roshni act आया था, Jammu and Kashmir state land vesting of ownership of occupants 2001, इसको फेमसली कहते हैं roshni act. मैं बताऊंगा क्यों। तो इसको लाया था नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट ने, जो रूल में थी 2001 में। उस समय चीफ मिनिस्टर थे फारूक अब्दुल्ला। तो इसकी कट ऑफ डेट रखी थी उन्हों-, उन्होंने 1990, यानी कि 1990 से जो भी ऑक्यूपेंट्स हैं किसी लैंड पर जिसपे स्टेट का दावा है तो उनको वो लैंड ट्रांसफर कर दिया जाएगा बहुत ही मिनिमल अकाउंट पे, जो भी डॉक्यूमेंटेशन फीस है उसको ली जाएगी और उनको ट्रांसफर किया जाएगा ओनरशिप ऑफ लैंड। इसके कुछ टारगेट भी बनाए थे, मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। लेकिन इस कट ऑफ को कंटिन्यूसली बदला जा रहा था क्योंकि वहां पे डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करना होता है कि आप ऑक्यूपेंट है इस तारीख से पहले, तो कट ऑफ चेंज हुई। 1990 से कट ऑफ हुई 2004, 2005 में इसको किया था पीडीपी और कांग्रेस की जो कोएलिशन सरकार थी जिसको हेड कर रहे थे मुफ्ती मोहम्मद सईद। उसके बाद गुलाम नबी आजाद की जो सरकार थी उन्होंने कट ऑफ सेट किया 2007 को। तो कट ऑफ बदल रही है और लैंड दिए जा रहे हैं, लैंड ट्रांसफर हुए जा रहे हैं, पॉलिटिशियंस के नाम पे, ब्यूरोक्रेट्स के नाम पे करप्शन हो रहा है। हाँ, कुछ बेनिफिशरीज हैं, कुछ पुअर बेनिफिशरीज भी हैं, बट भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा मीन्स बन चुका है ये roshni act. तो ये roshni act, इसका नाम roshni क्यों था? क्योंकि जो सरकार ने डिसाइड किया था कि जो भी पैसे इस एक्ट से आएंगे जब इंप्लीमेंट करेंगे, समझ लीजिए मैं एक गरीब ऑक्यूपेंट हूं jammu kashmir रीजन में, जो मैं एक स्टेट लैंड पे ऑक्यूपेंट हूं, जहां पे मैं रह रहा हूं, जहां पे मैं निवास कर रहा हूं बहुत सालों से, तो मुझे वो लैंड ट्रांसफर कर देंगे roshni act के तहत बेसिक डॉक्यूमेंटेशन फीस लेकर, provided I provide all the basic documents of proof of occupancy etcetera etcetera. तो वो जो पैसा आएगा उस चीज से, उसको वो लोग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करने वाले। तो इसीलिए इसका नाम roshni रखा गया था, क्योंकि roshni आएगी, इलेक्ट्रिसिटी आएगी, इसलिए। तो इनके कुछ टारगेट्स थे। जब ये 2001 में आया था, टारगेट ये रखा गया था कि 20 लाख कनाल, अप्रोक्सीमेटली 1 लाख हेक्टेयर जो सरकार की जमीन है उसको ट्रांसफर किया जाएगा, जो भी ऑक्यूपेंट्स है उस जमीन पे, ये डिसाइड किया गया था नॉमिनल फीस पे। तो 16 लाख कनाल था जम्मू रीजन में और 4 लाख कनाल था कश्मीर रीजन में। ये था टारगेट, अप्रोक्सीमेटली 20 लाख कनाल यानी कि 1 लाख हेक्टेयर को ट्रांसफर करने का। और सरकार का टारगेट था 25,000 करोड़ रुपए इससे आएंगे, ये अंदेशा लगाया था सरकार ने। तो 2001 में ये प्लान था। 2019 तक क्या हुआ, चलिए देखते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ। ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप की गई 20 लाख कनाल की तो नहीं, 6 लाख कनाल की, उसमें से 5 लाख कनाल जम्मू में ही और केवल 33,000 कनाल कश्मीर में किया गया। ऑल्दो 6 लाख कनाल की ट्रांसफर अप्रूव की गई है, लेकिन एक्चुअल में ट्रांसफर हुआ है केवल 3.48 लाख कनाल। और जो टारगेट था 25,000 करोड़ का, उसमें से सरकार को आए हैं 76 crore. That is the target that has been achieved by the government. और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें कश्मीर में, कश्मीर में तो ये, ये गरीब लोगों को लैंड नहीं दिया गया। कश्मीर में roshni act के तहत जो लैंड गया है, जो 33,000 कनाल गया है, उसमें मेजॉरिटी लैंड गया है बिजनेस हाउसेस के लिए, रेसिडेंशियल पर्पस प्रोजेक्ट्स के लिए, जिनकी लीज दी गई है 100-100 सालों के लिए। तो इमेजिन किस हद का एक स्कैम हुआ है ये।
इनफैक्ट अगर हम लोग बताएं कि गवर्नमेंट इंडाइक्ट हो चुकी है, क्यों? क्योंकि 2014 में CAG, comptroller and auditor general, उन्होंने क्लियरली कह दिया है कि ये एक बहुत बड़ा 25,000 करोड़ रुपए का स्कैम है। उन्होंने कहा कि इसमें बहुत सारी इरेगुलरिटीज चलती हैं, आर्बिट्ररीली प्राइस कम हो जाता है, आर्बिट्ररीली कोई भी बेनिफिशियरी बन जाता है और बेनिफिट मिला है पॉलिटिशियंस और इन्फ्लुएंशियल पीपल को। और मैं यहां पे आपको प्रोमिनेंट नाम बताने वाला हूं और मैं बता रहा हूं कि एक्यूज्ड है, एक्यूज्ड है of misusing the act. Accused क्यों? क्योंकि हमारा जो जुडिशियल सिस्टम है उसमें आप गुनहगार तब तक नहीं बनते जब तक प्रूव नहीं कर देते, तब तक आप इनोसेंट ही रहते हैं, राइट? क्योंकि हम लोग कहते हैं कि 100 गुनहगार बरी हो जाए ठीक है, लेकिन एक मासूम को सजा नहीं मिलनी चाहिए। तो अभी भी एक्यूज्ड है और एक्यूज की नाम लिस्ट देखिए यहाँ पे, former chief minister Farooq Abdullah के नाम पे भी roshni act के तहत ट्रांसफर हुए हैं। वहां के फॉर्मर जो फाइनेंस मिनिस्टर थे हसीब द्राबू, उनके नाम पे हुए हैं। फॉर्मर होम मिनिस्टर थे सज्जाद किचलू, उनके नाम पे भी ट्रांसफर हो चुके हैं। कांग्रेस के लीडर है वहां पे माजिद वानी, उनके नाम पे हो चुके हैं। जम्मू एंड कश्मीर बैंक के चेयरमैन है एम वाई खान, उनके नाम पे हो चुके हैं। Former IAS officer Bashir Ahmad Khan का नाम भी इस पर्टिकुलर चीज से जुड़ा हुआ है। तो काफी ज्यादा इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट, सबका नेक्सस है जहां पे लैंड ट्रांसफर गरीब लोगों को होना था, गरीब ऑक्यूपेंट्स जो उनको होना था, लेकिन गया कहां है? बड़े बिजनेस हाउसेस को गया है, बड़े रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स को गया है, बड़े पॉलिटिशियंस को गया है और ब्यूरोक्रेट्स को गया है। तो किस हद की एक करप्शन हुई है यहां पे देखिए। और अगर हम लोग रिसेंट की डेवलपमेंट की बात करें तो 2018 में जब प्रेसिडेंट्स रूल लगा जम्मू एंड कश्मीर, तो इस एक्ट को इमीडिएटली रिपील कर दिया था जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर सत्यपाल मलिक जो थे, और उसके बाद उन्होंने कहा था कि सीबीआई जांच होनी चाहिए इस पर्टिकुलर roshni act और उसके इंप्लीमेंटेशन पे। उसके बाद 2020 में जम्मू का एक राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है इकजट जम्मू, उन्होंने कहा है कि ये एक Land jihad की स्कीम है। वो कहते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में सबसे ज्यादा इसका इंप्लीमेंटेशन हुआ है। मैंने आपको बताया यहां पे कि कितना ज्यादा हद तक जम्मू में इंप्लीमेंट हुआ है। 6 लाख कनाल में से जो अप्रूव हुए हैं उसमें से 5.7 लाख कनाल जम्मू में अप्रूव हुए हैं। और इकजट जम्मू का ये एलिगेशन है कि मैक्सिमम लैंड गया है मुस्लिम्स को, या जहां पे जम्मू में एक पॉपुलेशन है हिंदू मेजॉरिटी। इस चीज के ऊपर बहुत सारी याचिका दायर कर, कर चुके थे पहले 2011 से ही बहुत सारे लॉयर्स ने इसको क्वेश्चन किया हुआ था और श्रीनगर हाईकोर्ट ने सारे पिटिशन साथ में क्लब करके सुने थे roshni act के खिलाफ। और 2020 में उन्होंने कह दिया कि यह पूरा एक्ट नल एंड वॉइड है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और उन्होंने कहा है कि it is null and void ab initio.
अब इनिशियो मतलब जब से इंप्लीमेंट हुआ है प्रोस्पेक्टिवली उसको कैंसिल कर दिया, यानी कि जो भी लैंड अलॉटमेंट हुए हैं उस चीज के ऊपर एक रिव्यू होगा, साथ ही साथ सीबीआई इंक्वायरी होगी, एंटी करप्शन ब्यूरो की इंक्वायरी होगी। उन्होंने कहा है कि स्टेट गवर्नमेंट जल्द से जल्द लैंड रिकवर करना शुरू कर दे अगले छह महीनों में, और जिन लोगों के नाम की भी आइडेंटिफिकेशन हो जाए, लिस्ट हो जाए, तो उनको इमीडिएटली पब्लिक किया जाए, जो भी इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिशियंस होंगे और जो भी इन्फ्लुएंशियल ब्यूरोक्रेट्स, इन्फ्लुएंशियल पीपल जिनके नाम पे ट्रांसफर है उसको जल्द से जल्द डिस्क्लोज करें। तो इसी के तहत जम्मू एंड कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने लिस्ट डिस्क्लोज की थी। ये तो हो गया एक पहलू जहां पे हमने बता दिया कि इकजट जम्मू ने बता दिया कि Land jihad चल रहा है, कैग ने बता दिया कि बहुत बड़ा स्कैम है, रिपील हो चुका है, हाईकोर्ट, श्रीनगर हाईकोर्ट ने भी कह दिया है कि बहुत बड़ा स्कैम है, ये नल एंड वॉइड होगा और अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। लेकिन एक दूसरा पहलू भी है, बहुत सारे एक्सपर्ट्स हैं स्पेशली कश्मीर से, वो ये कहते हैं कि तीस हजार केसेस आ चुके हैं, तीस हजार जो ट्रांसफर हो चुके हैं लैंड, उसमें से मेजॉरिटी लोग जो हैं वो landless और पुअर पीपल ही हैं जिनको ओनरशिप मिल चुकी है, जो जेन्युइन पीपल है। अगर हम लोग ये भी माने कि हजार से पांच हजार केस में करप्शन हुआ है, तो क्यों बाकी पच्चीस हजार लोगों के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है? तो ये एक आर्गुमेंट है दूसरे साइड का। इसके अलावा जो कम्युनल एंगल इसको दिया है इकजट जम्मू ने, जहां पे उन्होंने कहा है कि Land jihad चल रहा है, उसके ऊपर भी एक सवाल उठाया है। उन्होंने कहा है कि इन सब से एक बहुत बड़ी तकलीफ होगी किसे, मुस्लिम्स जो हैं जम्मू में। फॉर एग्जाम्पल जो नोमैडिक ट्राइब्स है, गुज्जर और बाकरवाल कम्युनिटीज हैं, वो हिस्टोरिकली पुअर और landless रहे हैं और उनके नाम पे जो भी ट्रांसफर हुए हैं उसको ऐसे ही रखना चाहिए। तो इस बात में भी थोड़ा सा तो मेरिट है, क्योंकि अगर जो भी जेन्युइन आइडेंटिफिकेशन होगी, जेन्युइन बेनिफिशरीज होंगे, उनके कुछ प्रावधान लाने चाहिए कि उनके लिए लैंड ट्रांसफर लीगल या वैलिड हो जाए। तो इस तरह के कुछ प्रावधान ला सकते हैं। तो सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं हम लोग? ट्राइबल का जो प्रॉब्लम है बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले तो मुझे बताइए कि स्क्रैपिंग roshni act सही था या नहीं, मुझे नहीं लगता कि इसमें ज्यादा आपको डाउट होगा, लेकिन एक विकल्प के बारे में सोचना बहुत जरूरी है। भ्रष्टाचार है, मूल रूप से भ्रष्टाचार को हटाने की बहुत ज्यादा जरूरत है, लेकिन landless लेबरर्स जो हैं, पुअर फैमिलीज जो है, ऑक्यूपेंट्स है, जिनको वो ट्रांसफर हो चुका है, कुछ मेजर होना चाहिए कि उनको आइडेंटिफाई करके उनको जो लैंड अलॉट हुआ है उस चीज को वो बरकरार रहे, कुछ इस तरह की चीजें भी चाहिए। साथ ही साथ एक ऑल्टरनेटिव ढूंढे ट्राइब के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम जम्मू एंड कश्मीर की बात करें, जब अनुच्छेद 370 था तब बहुत से जो केंद्र के लॉस थे वो जम्मू एंड कश्मीर पे अप्लाई नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल एक एक फॉरेस्ट राइट्स एक्ट है which can help these tribals जिनके ऊपर सवाल उठाया गया है गुज्जर्स और बाकरवाल्स के ऊपर। तो फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत भी ओनरशिप ऑफ फॉरेस्ट लैंड दी जा सकती है ट्राइबल्स को, दैट कैन बी एक्सप्लोर्ड। तो ऑल्टरनेटिव की एक बहुत जरूरत है। सबसे पहले जरूरत है कि आइडेंटिफाई करना है कौन है भ्रष्टाचारी, आइडेंटिफाई करना है कि कौन है जेन्युइन बेनिफिशरीज, और इंश्योर करना चाहिए तो उनको वो लैंड मिलना चाहिए। और ट्राइबल्स के बारे में फॉरेस्ट राइट एक्ट इंप्लीमेंटेशन के बारे में एक मुहिम छेड़ी जा सकती है जम्मू एंड कश्मीर में। तो आप मुझे बताइए आपकी प्रतिक्रिया इस डिस्कशन पे। That is it from my side on this part of discussion. I hope this was interesting for you. Thank you for watching. जय हिंद।